हेलो बच्चों, हम चैप्टर नंबर टू में आज एक्सरसाइज टू पॉइंट टू पढ़ने वाले हैं। इससे पिछले वाले वीडियो में हमने एक्सरसाइज टू पॉइंट वन को कंप्लीट देख लिया, जिसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन मिल जाएगी। आज हम एक्सरसाइज टू पॉइंट टू देखने वाले हैं। बच्चों, ये जो वीडियो है टू पॉइंट टू में फर्स्ट से लेके सिक्स क्वेश्चन तक फर्स्ट पार्ट में आने वाला है और सेवन से लेके टेन तक जो क्वेश्चन है वो सेकंड पार्ट में आने वाले हैं। तो इसके हम दो वीडियो बनाने वाले हैं, फर्स्ट टू सिक्स और सेवन टू टेन। तो आज इसका हम फर्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन अपने पास गिवन है, solve the following linear equation. इसमें फर्स्ट क्वेश्चन अपने पास x upon two minus one upon five equal to x upon three plus one upon four. Solve करते हैं इसको। देखो बच्चों, यहाँ से x upon two minus one upon five equal to x upon three plus one upon four. ये अपने पास यहाँ पे x और यहाँ पे x दोनों वेरिएबल हैं, इसको हम वन साइड लेके आएंगे तो ये अपने पास लेफ्ट साइड में यहाँ से यहाँ आएगा, तो ये माइन प्लस का था, यहाँ के माइनस में हो गया। ये एज it is आएगा अपने पास और ये अपने पास माइनस में हो गया, इक्वल टू ये अपने पास एज it is है और ये इधर आके प्लस में हो जाएगा, माइनस था ना यहाँ पे, यहाँ के प्लस हो गया। अब इन दोनों का हम लेंगे एल सी एम। एल सी एम यहाँ से ले सकते हैं टू और थ्री को, टू की यहाँ से वन टाइम और थ्री टाइम, यहाँ से थ्री से वन, ऐसे एल सी एम ले सकते हैं। या छोटा से छोटा वो नंबर जो टू और थ्री से, स्मॉलेस्ट वो नंबर जो टू और थ्री से डिवाइड होता हो, स्टार्टिंग टू की टेबल में भी आता हो और थ्री की टेबल में, वो नंबर होता है सिक्स, ऐसे भी एल सी एम ले सकते हैं। तो टू की टेबल टू की टेबल की सिक्स आ जाए थ्री टाइम और थ्री को एक्स के साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो अपने पास आ जाएगा थ्री एक्स माइनस थ्री की table six time three two जा सिक्स और टू को एक्स के साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो आएगा टू एक्स इक्वल टू, यहाँ से फोर और फाइव में अपने पास एल सी एम आएगा ट्वेंटी। आप ऐसे निकाल के देख सकते हो। फोर की टेबल बोलेंगे अपने पास तो फाइव टाइम, तो फाइव को वन के साथ मल्टीप्लाई किया तो फाइव आया, फाइव की table twenty time four time और फोर को वन के साथ मल्टीप्लाई किया तो फोर आ गया। Three x minus two x, यहाँ से प्लस का एक माइनस का, तो यहाँ से बचेगा अपने पास एक्स और नीचे डिवाइड में आ गया सिक्स। यहाँ पे अपने पास प्लस का बचेगा क्योंकि जो एक डिजिट है वो अपने पास माइनस की छोटी है, स्मॉलेस्ट है, एक अपने पास लार्जेस्ट है, थ्री अपने पास बड़ा नंबर है। तो यहाँ से x upon six equal to five पर फोर हो गई, यहाँ से नाइन अपॉन ट्वेंटी।
अब इसे सोल्व करेंगे। ये जो अपने पास यहाँ से हम क्रॉस मल्टीप्लाई से भी कर सकते हैं, या फिर ये जो डिजिट अपने पास जो नीचे वाली है ये नीचे है तो ये अपने पास ऊपर वाली संख्या के साथ ये मल्टीप्लाई हो जाएगी। तो x is equal to अपने पास नाइन मल्टीप्लाई सिक्स अपॉन में है ट्वेंटी, यहाँ से x value निकल के आ जाएगी अब अपने पास। तो ये टू की टेबल से कैंसिल होगा, ये थ्री टाइम, और ये हो गया अपने पास टेन। अब नाइन को थ्री के साथ मल्टीप्लाई करेंगे ट्वेंटी सेवन, और नीचे से अपने पास आ गया टेन। तो x की वैल्यू अपने पास आई है ट्वेंटी सेवन अपॉन टेन। ये अपने पास फाइनल आंसर है इसका। अब क्वेश्चन नंबर सेकंड की तरफ मूव ऑन करते हैं। क्वेश्चन नंबर सेकंड अपने पास गिवन है n upon two minus three n upon four plus five n upon six equal to twenty one. इसमें तीनों ही वेरिएबल अपने पास वन साइड हैं, तो यहाँ से हम एल सी एम लेंगे टू फोर और सिक्स से, और इक्वल टू के यहाँ अपने पास कांस्टेंट वैल्यू, तो इनका हम एल सी एम लेंगे और फिर सॉल्यूशन करेंगे। यहाँ से वैल्यू निकालेंगे हम एन की, क्योंकि अपने पास एक ही वेरिएबल है और लीनियर इक्वेशन में अपने पास एक ही वेरिएबल होता है, उसी की वैल्यू निकालनी होती है अपने को। तो टू फोर और सिक्स को यहाँ से एल सी एम निकालेंगे, तो टू फोर और सिक्स इसका एल सी एम आएगा अपने पास ट्वेल्व। देखो कैसे आएगा, यहाँ से टू के साथ इसको मल्टीप्लाई करेंगे, डिवाइड लगाएंगे, ये वन, ये टू, ये थ्री। अब टू नंबर, यहाँ से वन, ये वन और थ्री, यहाँ से थ्री, वन, वन और थ्री, थ्री टू ज़ा सिक्स, सिक्स टू ज़ा ट्वेल्व। तो एल सी एम आएगा अपने पास यहाँ से ट्वेल्व। टू की टेबल में अपने पास ट्वेल्व आता है सिक्स टाइम, और सिक्स को एन के साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो सिक्स एन माइनस फोर की टेबल में ट्वेल्व आता है थ्री टाइम, और थ्री को थ्री एन के साथ मल्टीप्लाई करेंगे, थ्री थ्री ज़ा नाइन एन प्लस सिक्स की टेबल में ट्वेल्व आता है टू टाइम, और टू को फाइव के साथ मल्टीप्लाई करेंगे ten n equal to twenty one. यहाँ से सिक्स एन माइनस के नाइन एन प्लस के टेन, ये दोनों प्लस के हैं तो टेन और सिक्स हो गए अपने पास सिक्सटीन। सिक्सटीन में से माइनस के एन माइनस माइनस के नौ, यहाँ से अपने पास सिक्स और टेन अपने पास टोटल हो गए सिक्सटीन। सिक्सटीन एन में से माइनस करेंगे नाइन एन, तो अपने पास यहाँ से बचेंगे सेवन एन अपॉन में अपने पास twelve equal to twenty one. अब जो नीचे है वो ऊपर जाएगा तो अपने पास seven n upon twenty one के साथ जाके ये मल्टीप्लाई में होगा तो ट्वेल्व।
अब n की वैल्यू निकालनी है अपने को यहाँ से, तो n is equal to twenty one multiply में ट्वेल्व, ये इसके नीचे आ जाएगा अपने पास, तो यहाँ से अपने पास सेवन, सेवन की टेबल से ये कैंसिल हो जाएगा अपने पास, सेवन थ्री जा ट्वेंटी वन और ट्वेल्व को थ्री के साथ मल्टीप्लाई करेंगे थर्टी सिक्स। तो n की वैल्यू जो अपने पास निकल के आई है वो n is equal to thirty six. ये अपना फाइनल आंसर। अब क्वेश्चन नंबर थ्री की तरफ मूव ऑन करते हैं। क्वेश्चन नंबर थ्री अपने पास x plus seven minus eight x upon three equal to seventeen upon six minus five x upon two. इसे कैसे सोल्व करेंगे हम? इसे सबसे पहले हम जो वेरिएबल है अपने पास, एक वेरिएबल अपने पास यहाँ है, एक वेरिएबल अपने पास यहाँ है, इसको हम लेफ्ट साइड लेके आएंगे, दोनों वेरिएबल एक साथ हो जाएंगे। एक ये अपने पास वेरिएबल, थ्री वेरिएबल हो गए अपने पास, ये कांस्टेंट वैल्यू है, ये अपने पास राइट साइड की तरफ हम मूव ऑन कर देंगे इसको। देखो तो फिर सॉल्यूशन करते हैं। सॉल्यूशन यहाँ से सबसे पहले हम ये अपने पास x, यहाँ से अपने पास ये माइनस के एट एक्स हैं अपॉन थ्री, ये माइनस का है, ये अपने पास लेफ्ट साइड में आएगा तो पॉजिटिव हो जाएगा, तो five x upon two equal to है अपने पास सेवनटीन अपॉन सिक्स, ये एज it is आएगा अपने पास, और ये अपने पास राइट साइड में जाएगा तो पॉजिटिव का अपने पास सेवन, ये नेगेटिव में हो जाएगा सेवन। अब इसका लेंगे हम एल सी एम, थ्री और टू का अपने पास एल सी एम आएगा सिक्स, यहाँ से निकाल सकते हैं हम टू, ये थ्री आया, यहाँ से वन, अब थ्री, ये वन और वन, थ्री टू जा हो गया अपने पास सिक्स, यहाँ से एल सी एम आया अपने पास सिक्स, इसके नीचे हमने मान लिया वन, अब वन अपने पास सिक्स टाइम और सिक्स को एक्स के साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो सिक्स एक्स माइनस थ्री की टेबल में सिक्स टू टाइम और टू को एट के साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो सिक्सटीन एक्स प्लस है तो प्लस टू की टेबल में सिक्स थ्री टाइम और थ्री को फाइव के साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो फिफ्टीन एक्स इक्वल टू, यहाँ से इसके नीचे हमने वन मान लिया, लेट किया है, यहाँ से सिक्स, सिक्स की टेबल में सिक्स वन टाइम और वन अपने पास मल्टीप्लाई करेंगे सेवनटीन को तो सेवनटीन माइनस, इसको यहाँ से वन सिक्स टाइम और सिक्स को सेवन के साथ मल्टीप्लाई करेंगे फोर्टी टू। आगे सॉल्व करेंगे, ये अपने पास सिक्स एक्स और ये फिफ्टीन, ये दोनों अपने पास पॉजिटिव में, तो सिक्स एक्स और फिफ्टीन हो गए अपने पास ट्वेंटी वन, और ट्वेंटी वन से माइनस के सिक्सटीन माइनस करेंगे तो अपने पास बचेंगे फाइव फाइव एक्स और अपॉन में नीचे अपने पास सिक्स इक्वल टू, यहाँ से फोर्टी टू में से सेवनटीन माइनस करेंगे तो अपने पास बचेंगे ट्वेल्व में से सेवन माइनस करेंगे तो अपने पास बचेंगे फाइव, और यहाँ पर अपने पास बचा थ्री, थ्री में से वन माइनस करेंगे टू, तो ट्वेंटी फाइव अपॉन सिक्स। अब यहाँ से सिक्स से सिक्स अपने पास कैंसिल हो गया, तो five x is equal to twenty five, twenty five और एक्स की वैल्यू निकल के आई अपने पास ट्वेंटी फाइव अपॉन में आएगा ये फाइव, डिनोमिनेटर में आ जाएगा ये ऊपर वाला। X is equal twenty five में फाइव का डिवाइड लगाएंगे तो x is equal to अपने पास आएगा यहाँ से फाइव। ये अपना फाइनल आंसर। यहाँ पे बच्चों अपने पास आंसर माइनस में आएगा, यहाँ पे हमने मिस्टेक कर दी, यहाँ से माइनस किया तो माइनस वाली डिजिट बड़ी होती है तो माइनस के ट्वेंटी फाइव, यहाँ माइनस आएगा, यहाँ पे माइनस और माइनस के फाइव। अब क्वेश्चन फोर की तरफ मूव ऑन करते हैं। अब क्वेश्चन नंबर फोर अपने पास x minus five upon three equal to x minus three upon five. यहाँ से अपने पास इसके टू मेथड हैं करने की, या तो इसको पहले क्रॉस मल्टीप्लाई कर लो, ये थोड़ा ज़्यादा इजी रहेगा, और सेकंड मेथड अपने पास x minus के फाइव अपॉन थ्री, इसको यहाँ पे ले आएंगे, फिर इसका एल सी एम लेंगे, इक्वल टू में जीरो रखेंगे, यहाँ से x की वैल्यू निकाल लेंगे। तो हम यहाँ से आसान अपने पास फर्स्ट वाला मेथड जो क्रॉस मल्टीप्लाई से हो जाएगा। तो क्रॉस मल्टीप्लाई में ये होता है अपने पास क्रॉस ऐसे लगता है, तो यहाँ से क्रॉस ये जो डिजिट है ये ऊपर चली जाएगी न्यूमरेटर में, और जो डिनोमिनेटर में वो यहाँ पे न्यूमरेटर में आ जाएगी। तो यहाँ पे क्रॉस मल्टीप्लाई कर लेते हैं यहाँ पे, तो फाइव इसके पास आ जाएगा मल्टीप्लाई में, five x minus five equal to three इसके साथ मल्टीप्लाई हो जाएगा, थ्री एक्स माइनस के थ्री। तो फाइव को एक्स के साथ मल्टीप्लाई करेंगे, एक बार ये इसके साथ भी मल्टीप्लाई होगा, एक बार ये इसके साथ मल्टीप्लाई होगा, तो फाइव एक्स माइनस साइन है तो माइनस फाइव को फाइव के साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो ट्वेंटी फाइव इक्वल टू का साइन, थ्री को एक्स के साथ मल्टीप्लाई करेंगे थ्री एक्स, इसी थ्री को इस थ्री के साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो नाइन। अब अपने पास वन वेरिएबल यहाँ है और वन वेरिएबल लेफ्ट साइड में, तो राइट वाला हम लेके आएंगे लेफ्ट साइड, तो फाइव एक्स ये अपने पास लेफ्ट में आएगा तो माइनस का हो जाएगा, प्लस का है इधर आके माइनस का हो जाएगा थ्री एक्स, यहाँ पे अपने पास माइनस का नाइन है, ये अपने पास राइट साइड में जाएगा प्लस का ट्वेंटी फाइव।
माइनस है तो यहाँ जाके कन्वर्ट हो जाएगा प्लस में, प्लस के twenty five, five x minus के थ्री एक्स, यहाँ से बचे अपने पास टू एक्स और वो भी प्लस के इक्वल टू, ये माइनस के नाइन है और ये प्लस के ट्वेंटी फाइव है, यहाँ से अपने पास बचे सिक्सटीन, वो भी प्लस के क्योंकि प्लस वाली डिजिट बड़ी है। तो x is equal to अपने पास यहाँ से आएगा sixteen upon two, x is equal to two की टेबल में सिक्सटीन आते हैं एट टाइम, तो एट। ये अपना इसका final answer question number four का आंसर। अब क्वेश्चन नंबर फाइव की तरफ मूव ऑन करते हैं। अब क्वेश्चन नंबर फाइव देखते हैं। फाइव क्वेश्चन अपने पास three t minus two upon four minus two t plus three upon three equal to two upon three minus के टी। यहाँ से हम बच्चों क्या करेंगे, इस टी को लेफ्ट साइड में लेके आएंगे और फिर यहाँ से हम एल सी एम लेके इसके सोल्व करेंगे। और अपने पास सेकंड मेथड नहीं है क्योंकि ये अपने पास वेरिएबल, इसको ऐड या सब्ट्रैक्ट करें तो हम, क्योंकि थ्री टी के साथ अपने पास ये वेरिएबल हो गया, ये अपने पास कांस्टेंट हो गया, ऐड हो नहीं सकता। तो अपने पास यहाँ से इसको यहाँ लेके आएंगे फिर एल सी एम लेंगे। तो अपने पास सॉल्यूशन इसका three t minus two upon four minus two t plus three upon three, ये अपने पास टी लेफ्ट साइड में आएगा तो प्लस का हो जाएगा, तो टी इक्वल टू में अपने पास ये हो गया टू अपॉन थ्री और फोर और थ्री का एल सी एम आएगा ट्वेल्व। यहाँ से देख लो, ये अपने पास टू के टेबल से ये अपने पास आया टू, ये थ्री, यहाँ से टू, ये वन और थ्री, यहाँ से थ्री, ये वन और वन, थ्री टू ज़ा सिक्स, सिक्स टू ज़ा ट्वेल्व, तो अपने पास जो एल सी एम आएगा वो आएगा ट्वेल्व। अब फोर की टेबल में ट्वेल्व आता थ्री टाइम, थ्री को इसके साथ मल्टीप्लाई करेंगे, थ्री थ्री टी माइनस के टू, यहाँ से माइनस थ्री की टेबल में ट्वेल्व फोर टाइम, फोर को इसके साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो two t plus three plus इसके नीचे मान लिया हमने वन लेट किया है, अब वन वन की टेबल में ट्वेल्व ट्वेल्व टाइम आएगा और ट्वेल्व टी इक्वल टू में टू अपॉन थ्री। अब थ्री को इसके साथ मल्टीप्लाई करेंगे, ये थ्री इसके साथ मल्टीप्लाई होगा और सेकंड वाली डिजिट के साथ भी मल्टीप्लाई होगा, तो थ्री को थ्री के साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो नाइन टी और थ्री को सिक्स के साथ करेंगे तो माइनस की सिक्स। अब माइनस मल्टीप्लाई होगा इसके साथ, प्लस है इसके पास साइन, तो नेगेटिव मल्टीप्लाई पॉजिटिव तो नेगेटिव, फोर को टू के साथ मल्टीप्लाई करें तो करेंगे तो एट टी। अब फिर से माइनस मल्टीप्लाई प्लस तो अपने पास आएगा माइनस फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व, प्लस यहाँ से आ जाएगा अपने पास twelve t as it is, ये से ट्वेल्व अपने पास as it is, two upon three ये भी एज it is. अब यहाँ से अपने पास नाइन टी प्लस के और ये अपने पास प्लस के, तो नाइन टी और ट्वेल्व टी अपने पास प्लस के हो गए ट्वेंटी वन टी और माइनस का एट टी, ये दोनों ही कांस्टेंट अपने पास, तो माइनस के ट्वेल्व और माइनस के सिक्स अपने पास कितने हो गए, माइनस के एटीन, अपॉन में चल रहा अपने पास twelve equal to two upon three. अब ये ट्वेल्व अपने पास इसके पास जाएगा, ये डिनोमिनेटर में न्यूमरेटर के पास यहाँ पे मल्टीप्लाई में चला जाएगा, तो ट्वेंटी वन टी में से और माइनस के एट टी माइनस करेंगे तो यहाँ पे बचेगा अपने पास थर्टीन टी और माइनस के eighteen equal to two upon three, twelve multiply में चला जाएगा टू के पास, जो डिनोमिनेटर में होता है वो न्यूमरेटर में चला जाता है, न्यूमरेटर होता था वो डिनोमिनेटर में आ जाता है। तो थर्टीन टी, ये थर्टीन टी माइनस के एटीन, ये थ्री की टेबल से यहाँ से कैंसिल हो जाएगा फोर टाइम, फोर को टू के साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो अपने पास आएंगे एट, यहाँ से thirteen t, thirteen t equal to ये एट, ये इधर जाएगा अपने पास राइट साइड की तरफ तो एटीन प्लस के हो जाएंगे, नेगेटिव कन्वर्ट हो जाता पॉजिटिव में, तो thirteen t equal to eighteen और एट हो गए अपने पास ट्वेंटी सिक्स, और यहाँ से टी की वैल्यू निकल के आएगी अपने पास ट्वेंटी सिक्स, ये डिनोमिनेटर में चला जाएगा थर्टीन, तो टी is equal to अपने पास यहाँ से निकल के आया थर्टीन टू ज़ा ट्वेंटी सिक्स टू, ये अपना इसका फाइनल आंसर, टी की वैल्यू आई अपने पास टू। अब क्वेश्चन नंबर सिक्स की तरफ मूव ऑन करते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स को सॉल्व करेंगे। क्वेश्चन नंबर सिक्स अपने पास m minus m minus one upon two equal to में one minus m minus two upon three. इसके पास अपने पास टू मेथड हैं, यहाँ से m minus और ये जो दोनों वेरिएबल हैं वाले, एक ही वेरिएबल अपने पास यहाँ है m का, तो इनको एक साइड ले आएंगे और अपने पास यहाँ से कांस्टेंट वैल्यू बच जाएगी अपने पास one. First method. Second method अपने पास यहाँ से हम एल सी एम से पहले इसको सॉल्व कर लेंगे और यहाँ से एल सी एम लेके सॉल्व कर लेंगे, फिर क्रॉस मल्टीप्लाई कर लेंगे। तो यहाँ से हम देखते हैं इसका एल सी एम लेते हैं यहाँ से, सॉल्यूशन, इसके नीचे हमने लेट किया वन, ये अपने पास आ गया टू, वन के टेबल में टू टू टाइम आता, टू को एम के साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो टू एम माइनस ये टू से अपने पास टू वन टाइम और वन को इसके साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो एम माइनस वन ही रहेगा अपने पास, तो m minus one equal to यहाँ से अपने पास आ जाएगा थ्री, इसके नीचे हमने लेट किया वन, वन की टेबल में थ्री थ्री टाइम आता, थ्री को वन के साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो थ्री माइनस थ्री की table three time one time और वन को इसके साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो यही संख्या एज it is आ जाएगी, तो एम माइनस टू। अब सोल्व करते हैं इसे, यहाँ से हो गया अपने पास टू एम, नेगेटिव इसके साथ मल्टीप्लाई होगा, ये पॉजिटिव है ये नेगेटिव, नेगेटिव मल्टीप्लाई पॉजिटिव तो नेगेटिव अपने पास एम, माइनस मल्टीप्लाई माइनस हो गया अपने पास प्लस वन, यहाँ से अपने पास आ गया टू, यहाँ अपने पास थ्री डिनोमिनेटर में, यहाँ से three minus minus multiply plus minus m, minus multiply bracket का मतलब है मल्टीप्लाई, तो माइनस मल्टीप्लाई माइनस हो गया प्लस के टू, तो टू एम माइनस के एम, यहाँ से आ गया अपने पास एम और plus one upon two equal to three और टू हो गए फाइव, और यहाँ से आ गया अपने पास एम अपॉन थ्री, यहाँ से क्रॉस मल्टीप्लाई होगा, थ्री इसके पास आ जाएगा, टू इसके पास चला जाएगा, ये क्रॉस मल्टीप्लाई करते हैं यहाँ से ऐसे, तो ये थ्री आ गया अपने पास, three m plus one equal to का साइन है यहाँ पे, टू इसके पास चला गया, टू फाइव माइनस एम। अब थ्री एम के साथ मल्टीप्लाई होगा तो थ्री एम, इस थ्री को वन के साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो three equal to two m अपने पास फाइव को टू के साथ मल्टीप्लाई होगा तो टेन, और टू फिर इसके साथ मल्टीप्लाई होगा तो टू एम। अब ये एक वेरिएबल अपने पास एम का यहाँ है, एक वेरिएबल अपने पास यहाँ पे, इन दोनों को वन साइड कर लेंगे तो थ्री एम, और जो राइट साइड में अपने पास लेफ्ट साइड में आ जाएगा तो नेगेटिव है वो पॉजिटिव में हो जाएगा, तो टू एम इक्वल टू यहाँ से टेन, और ये माइनस का प्लस का प्लस का थ्री था, इधर जाके अपने पास राइट साइड में माइनस का हो जाएगा, थ्री और टू हो गए यहाँ से five m equal to ten minus के थ्री, यहाँ से बचेगा अपने पास सेवन, तो एम is equal to अपने पास यहाँ से आ गया सेवन अपॉन, ये इसके डिवाइड में चला जाएगा फाइव। ये अपना final answer question number six का आंसर।
आज हम इसके सिक्स क्वेश्चन ही देखने वाले हैं। आपको जो सेवन से लेके जो टेन तक जो क्वेश्चन बचे हुए हैं वो आपको नेक्स्ट वीडियो में देखने को मिलेंगे। तो बच्चों आपको ये वीडियो अगर पसंद आया तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। किसी प्रकार की कोई प्रॉब्लम है तो कमेंट कीजिए।